Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number six. Find the least number of six digits which is a perfect square. तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमें निकालना है least number of six digits, मतलब कि six digits का सबसे छोटा नंबर जो perfect square भी है, वैसा नंबर निकालना है। तो पहले हम निकालेंगे कि least number of six digits क्या होता है। तो we know that we know that the least number of six digits is one lakh. Okay, one lakh जो होता है वो क्या होता है, six digits का least number होता है। But this is not a perfect square. क्यों perfect square नहीं है? क्योंकि देखिए इसमें आठ नंबर ऑफ जीरो से ये एंड हो रहा है। मतलब देखिए दो, two, two, four and one, five, means five number of zeros हैं इसके एंड में। तो जब किसी भी नंबर के एंड में आठ नंबर ऑफ जीरोज होते हैं तो हम लोग पढ़े हुए हैं कि that will not be a perfect square number. तो ये perfect square number नहीं है, ये जो वन लाख है। तो लेकिन ये least number of five, least number of six digits है, लेकिन हमें तो निकालना ये है कि perfect square भी होना चाहिए ना, वो least number of digits होना चाहिए six digits का, लेकिन वो perfect square भी होना चाहिए। तो इसका मतलब कि ये जो नंबर है इसको हमें perfect square बनाना पड़ेगा। तो perfect square बनाने के लिए या तो हम कुछ इसमें ऐड कर सकते हैं या कुछ कुछ इसमें से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। लेकिन हम सब्ट्रैक्ट यहाँ पर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सब्ट्रैक्ट यदि करेंगे तो ये नंबर जो है फाइव digit का हो जाएगा, है कि नहीं? मैंने कुछ भी वन भी सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये मिल जाएगा ninety nine thousand nine hundred ninety nine, जो कि फाइव digit का नंबर हो जाएगा। और हमें जो है इसको six digit का नंबर ही लाना है, तो इसमें कुछ ऐड करके इसको बनाना पड़ेगा perfect square. तो हम ऐड जैसे करते हैं वैसे ही करेंगे। तो क्या करेंगे, पहले पहले हम इसको डिवीजन मेथड से सॉल्व करते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम थ्री जीरोस, ओके देखिए यहाँ पर बना, यहाँ बन गया और यहाँ बन गया। पहली बार ले जाएंगे हम थ्री से, three plus three, three three जा नाइन, यहाँ बचा वन और ये वन डबल जीरो जो है उतार लेंगे। ओके, यहाँ पे हो जाएगा नाइन, थ्री सिक्स हो जाएगा, थ्री थ्री सिक्स। अब यहाँ पर देखिए एक बार ले जाएंगे ओके, तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्सटी वन, माइनस करेंगे तो यहाँ टेन में से वन जाएगा नाइन, और यहाँ बचेगा आपका नाइन, नाइन में से सिक्स जाएगा थ्री, थर्टी नाइन। अब ये डबल जीरो यहाँ पर उतर चुका था ये, और ये सॉरी हाँ ये वाला, और ये उतर जाएगा लास्ट में। ओके, अब यहाँ लास्ट में ले जा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखिए कुछ ऐड करना है ना हमें, याद रखिएगा जब ऐड करना रहेगा तो लास्ट में जब हम Long division method में जब सॉल्व करते करते लास्ट में जाते हैं तो लास्ट में हमें एक बार अधिक से ले जाना पड़ता है। तो देखिए सिक्सटी वन यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटी टू, तो यहाँ पर देखिए कि कितने बार में जाएगा, हमें एक बार अधिक से ले जाना है, बस एक बार अधिक। तो सिक्स का टेबल पढ़िए, थर्टी नाइन कितने बार आ रहा है, तो सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स होता है, लेकिन यदि आप सिक्स से ले जाएंगे तो ये उससे कम आ जाएगा, तो इसीलिए हमें सेवन से ले जाना पड़ेगा। यदि हम सेवन से ले जाएंगे तभी इससे थोड़ा सा अधिक आएगा। तो या फिर सिक्स से चेक कर लीजिए कि एक बार सिक्स से कितना आ रहा है, तो सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स चेक कर लेते हैं एक बार। तो सिक्स या थर्टी सिक्स का सिक्स और सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स का six, three carry over and six two या twelve and twelve and three fifteen का five, one carry over and six thirty six one seven thirty seven. मतलब ये बहुत कम आ रहा है, तो इससे कम, कम तो लाना नहीं है, अधिक ही लाना है, तो हमें एक बार सेवन से ले जाना पड़ेगा, मतलब इन दोनों पे सेवन से ले जाना पड़ेगा, हमें एक बार अधिक ले जाना ही है। सेवन सेवन फोर्टी नाइन का नाइन हो जाएगा, four carry over and seven two जा फोर्टीन, फोर्टीन एंड फोर एटीन का eight, one carry over and seven six जा forty two and one forty three. अब इतना करने के बाद आपको ये देखना है कि ये जो ऊपर वाला नंबर है ये छोटा है नीचे वाले से, राइट। तो ऊपर वाले में कितना ऐड कर दें, कितना इसमें ऐड कर दें कि इसके बराबर हो जाए। तो जितना भी इसमें ऐड करके इसके बराबर लाएंगे तभी तो रिमाइंडर जीरो आएगा, और जितना भी x की वैल्यू आएगी इसमें ऐड करने पर इसके बराबर, तो जो भी x की वैल्यू आएगी वो वही नंबर होगी जो इसमें ऐड करने पर इसको perfect square बना देगी। तो क्लियरली सो हमें मिल गया कि थर्टी नाइन हंड्रेड में यदि हम x ऐड करेंगे और ये इक्वल टू होना चाहिए फोर थ्री एट नाइन के, यहाँ से x की वैल्यू निकाल लीजिए तो मिलेगा हमें four three eight nine minus thirty nine hundred, और माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए नाइन मिलेगा यहाँ पर, फिर एट हो जाएगा, फिर यहाँ थ्री में जा पाएगा तो फोर, थर्टीन में से माइनस करेंगे नाइन तो वन फोर मिलेगा, और थ्री थ्री कैंसिल आउट हो गया, मतलब फोर हंड्रेड एटी नाइन हमारा आ गया x की वैल्यू। तो ये जो x की वैल्यू आई है फोर हंड्रेड एटी नाइन, यही ऐड कर देंगे यदि हम इसमें, इसमें हम यदि x ऐड कर दें तो ये जो नंबर बनेगा six digits का वो एक परफेक्ट नंबर हो जाएगा। ठीक है, तो हम फोर हंड्रेड एटी नाइन इसमें ऐड कर लेंगे। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि hence the least number of and the least number of six digits which is a perfect square.
is क्या होना चाहिए, वन लाख में, वन लाख में ऐड करना पड़ेगा फोर हंड्रेड एटी नाइन, ये आ जाएगा, अ, one zero zero four eight nine. तो this number, this number is the least number of six digits which is a perfect square. ठीक है, मतलब कि इससे, अ, ये जो नंबर है ना six digits का, मतलब आया है one lakh four hundred eighty nine, one lakh four hundred eighty nine. This number is the least number of six digits which is perfect square, और यही आपका आंसर है। पूछा यही ना है, find the least number of six digits which is a perfect square. This number is the number of, uh, six digits which is a perfect square. So hope कि आपको समझ में आ गया होगा कैसे करना है। तो thank you so much for watching, एक कमेंट जरूर करिएगा। Thank you so much, bye.